Welcome friends, you are watching Saral English Guru, a step towards English world. और हमारे साथ सीखिए बहुत ही आसान तरीके से इंग्लिश। This is Suresh Maurya और आज के इस वीडियो में हम करने जा रहे हैं daily pattern sentences. Daily pattern sentences ऐसे sentences जिन्हें हम रोज उपयोग में लेते हैं, ऐसे sentences जो रोज के हमारे बोलचाल में होते हैं और इन्हें बहुत ही आसानी से सीखा जा सकता है और ये बहुत ही डिफरेंट दिखते हैं, लेकिन फ्रेंड्स इसे सीखना इतना कोई मुश्किल नहीं होता है। तो चलिए हम देखते हैं कि हमारे ये Daily Pattern sentences होंगे कैसे। आपके सामने फॉर्मूला एक एक करके आएंगे और याद करिए हमने is am are से बनने वाले sentences इसके पहले की वीडियोज में पढ़े हैं, इसलिए हमें ये Daily Pattern sentences सीखना आसान हो जाएगा क्योंकि हमने अभी अभी is am are से बनने वाले sentences को यूज़ किया है। हमें सिर्फ थोड़ा सा एक वर्ब लेना होगा, जैसा कि आप अपने फॉर्मूला में देख रहे हैं, सब्जेक्ट is am are के बाद में हमें टू के साथ एक वर्ब लेना होगा, वो काम हमें करना होगा जो हम करना चाहते हैं और उसका अनुवाद किस तरह से होगा आगे चल करके हम देखते हैं। तो हमारे affirmative sentence, negative sentence, interrogative sentence, interrogative negative sentence और डब्ल्यू एच sentences, हम इस तरह के sentences आज अलग से कुछ पढ़ने जा रहे हैं जिन्हें हमने नाम दिया है Daily Pattern, रोज के उपयोग आने वाले sentences. तो फ्रेंड्स आप इन फॉर्मूला, इन sentences के फॉर्मूले को एक बार फिर से देख लीजिए जो हमने पहले भी पढ़ा है, और अगर आपको कोई प्रॉब्लम होती है तो हमें आप हमारे कमेंट बॉक्स में लिखकर पूछ सकते हैं। तो चलिए देखते हैं कि हमारे Daily Pattern sentences होते किस तरह के हैं और हम इसे किस तरह से अनुवाद कर पाएंगे या हम कैसे अपने डेली के बोलचाल में अपनी लाइफ में यूज करते हैं। तो फ्रेंड्स इस तरह के sentences के जो आमतौर पे अनुवाद आखिरी में हमें वाक्य का अंत दिखेगा वो वाला है, वाली है, वाले है, मतलब कोई ऐसा काम होगा जो अब तक तो होने वाला था लेकिन वो हुआ नहीं। जैसे आप देखिए इस स्क्रीन पर हम लोग आज Daily Pattern सेंटेंस पढ़ने वाले हैं, मतलब इसके पहले हमने वो sentences नहीं पढ़ा। आपके स्क्रीन पर अभी दस sentences एक एक करके आने वाले हैं, मतलब आपके स्क्रीन पर अभी वो sentences नहीं आए हैं। तो ऐसा कोई काम जो अभी होने वाला है लेकिन नहीं हुआ है, ऐसा sentences जो होता है वो हम Daily Pattern नाम दे रहे हैं और उसे आज हम is am are to के फॉर्मूले से करेंगे। और आपके स्क्रीन पर पहला सेंटेंस है वह इटारसी जाने वाला है, मतलब वो गया नहीं। रोहित कैंप ज्वाइन करने वाला है, मतलब उन्होंने किया नहीं। तो आप ये sentences एक एक करके सारे नोट कर लें, स्क्रीन को पॉज करके ये sentences आप देखेंगे और इसका हम आगे चल करके अनुवाद करेंगे। हमारा तीसरा सेंटेंस है पापा गांव से वापस आने वाले, मतलब अभी वो आए नहीं है। जल्दी करो बॉस ऑफिस पहुंचने ही वाले हैं। कोमल पुरानी नौकरी छोड़ने वाली, किसी वजह से वो अपना पुराना काम छोड़ देंगी। उसका इरादा किसी को नहीं बुलाने का है, इस समय वो किसी को इनवाइट नहीं करना चाह रहे हैं। मैं अब नए रूम में शिफ्ट होने वाला हूँ, जाने वाला हूँ, मतलब वो नया रूम ले रहे हैं। क्या वह स्कूल जाने वाली है, मतलब अभी तक वो गई नहीं, हम पूछना चाह रहे हैं हाँ या ना में। क्या तू रेस में दौड़ने वाला है, हम पूछना चाह रहे हैं।
पापा कब आने वाले हैं, उस तरह का एक डब्ल्यू एच क्वेश्चन वर्ड हम बनाएंगे। नरेश भोपाल से आज कैसे जाने वाला है, मतलब वो किस माध्यम से, बस या ट्रेन से हम पूछना चाह रहे हैं। दीदी दिल्ली क्यों जाने वाली है, हम कारण पूछना चाह रहे हैं। मम्मी आज स्पेशल क्या पकने वाली है, कोई डिश पकने वाला है, कोई स्पेशल डिश हम पूछना चाह रहे हैं। तुम लोग मैथ्स का ट्यूशन कहाँ जाने वाले हैं, कौन से सर के पास जाने वाले हैं, हम लोगों ने ये पूछना चाहा। उन्हें इंग्लिश कौन पढ़ाने वाला, मतलब कोई नए टीचर आए हैं क्लास को पढ़ाने के लिए, तो हम वो पूछना चाह रहे हैं कि कौन उन्हें इंग्लिश पढ़ाने वाला। तो आपके स्क्रीन पर ये दस sentences हैं। आप देखिए ज़्यादातर sentences के एंड वाला है वाली से ही हुए हैं, और आगे जब हम देखेंगे तो कुछ अलग प्रकार के हम sentences भी देखेंगे। तो फ्रेंड्स आप इन sentences को नोट करिए, हम आगे दिखाना चाह रहे हैं आपके इस तरह के कैसे अनुवाद होंगे और किस तरह से हम is M R को यूज़ करते हुए टू के साथ जब हम वर्ब का फर्स्ट फॉर्म यूज़ करेंगे तो हमारे सेंटेंस कैसे बदल जाएंगे। और आपके हर सेंटेंस में देखिए एक ना है, नी है, मतलब जैसे जाने, करने, वापस आने, पहुंचने, ऑफिस पहुंचने, नौकरी छोड़ने, मतलब हर तरह के एक एक सेंटेंस देखिए आपको हर सेंटेंस में एक ना है, एक नी, इस तरह का एक जरूर बीच में मिल रहा है, वही वर्ब का हमारा फर्स्ट फॉर्म है। तो चलिए आप सिंपली समझ पाएंगे कि आगे हम इसका कैसे अनुवाद करते हैं। आप पेन कॉपी निकालिए और अब इसे लिखना शुरू करेंगे। आपका वही डेली पैटर्न सेंटेंस होगा, एक एक करके आपके स्क्रीन पर आएगा। मैं इसे जल्दी जल्दी पढ़ूंगा, आप उसे आराम से पढ़िएगा और जैसे जैसे आपकी हैबिट होती जाएगी आपको भी इन sentences को पढ़ने की हैबिट हो जाएगी। Is to go to Bhopal, Rohit is to join camp, Papa is to come back from village, hurry up boss is about to reach office. इसमें देखिए अबाउट आया है, कोई काम जस्ट होने वाला है जिसमें हम लोगों ने ही का यूज़ करते हैं, जैसे कोई भी काम होने ही वाला है तो आप अबाउट का यूज़ करने के बाद टू के साथ वर्ब का फर्स्ट फॉर्म यूज़ करेंगे। आप ध्यान से देखिए, boss is about to reach, अभी अभी कुछ होने वाला है। Komal is to resign her job her office, मतलब वो नौकरी छोड़ने वाली है। Her intention is not to invite anyone. I am now to shift in new room. Is she to go to school? Are you to run in race? When is Papa to come? How is Naresh to go to Bhopal? Why is Didi a sister to go to Delhi? What special dish is mummy to cook today? Where are you all to go to math tuition? Who is to teach them English? तो आपके सामने देखिए हर sentences में टू के बाद एक फर्स्ट फॉर्म है और जो एक्स्ट्रा टू अगर आपको दिख रहा होगा, जैसे पहले वाले सेंटेंस में गो के बाद आपको टू दिख रहा है, वो टू अलग टू है, वो प्रेपोजिशन कहीं दिशा बताने के लिए है, जैसे इटारसी की तरफ जा रहे हैं तो हम वो टू अलग है। लेकिन हमने जो वर्ब के पहले टू यूज़ किया है वो वो वर्ब है जो हम करना चाह रहे हैं, जाने, खाना, ज्वाइन करना, वापस आना। तो आप नीचे भी देखिए ग्यारह नंबर के सेंटेंस में गो के बाद टू आया है, बारह नंबर में देखिए गो के बाद टू आया है, मतलब भोपाल की तरफ जाना है, दिल्ली की तरफ जाना है। तो इस तरह के sentences हमारे अलग होंगे जिसमें वो टू आपको दिख रहा है, लेकिन हर सेंटेंस में हमें टू यूज़ करना है। तो हम आगे भी अभी आपको सेंटेंस देंगे जो आपके लिए होमवर्क होगा, आप इन्हें अच्छे से नोट कर लें। कोई भी डाउट होता है तो हमें कमेंट करें, पूछें, ईमेल करें, हम आपके डाउट को दूर करने की कोशिश करेंगे। हमने आपके लिए आगे एक होमवर्क का सेट भी रखा हुआ है जिसे आप ट्राई करें, कोशिश करें कि आप उसे बना पाएंगे। तो इस होमवर्क का सेट आप नोट करें।
फॉर्मूला वही यूज़ करना है, सेंटेंस थोड़ा सा आगे पीछे या कुछ डिफरेंट हो सकते हैं, लेकिन हमें इन्हीं सूत्र को यूज़ करना है जो हमने अभी पीछे किया है। और हम इस तरह के sentences और बनाते रहेंगे। अब जो सेंटेंस होंगे वो आपके लिए होमवर्क होगा, तो आप इसे नोट कर लें। हर सेंटेंस में उसी तरह का होगा, लेकिन हमने यहाँ पर सेंटेंस के वर्ब बदल दिए हैं, सब्जेक्ट बदल गए हैं। एक सेंटेंस आप देखिए ग्यारह नंबर सॉरी चार नंबर के सेंटेंस में देखिए बारिश होने वाली है, जिसे आप इट से शुरू करें। कोई सेंटेंस थोड़ा सा डिफरेंस हो सकता है, जैसे मेरा काम आठवां नंबर देखिए सिर्फ खाना बनाना है, तो यहाँ पर आपको सेंटेंस वाला वाले से एंड नहीं दिख रहा है, लेकिन सेंटेंस का जो सूत्र होगा वैसे यूज करना है। My work is only to cook food, यहाँ पर होगा आठवां number, my work is only to cook food. Now number में देखिए यह क्लास सिर्फ इंग्लिश पढ़ाने के लिए है, तो this class is only to teach English. मतलब फॉर्मूला वैसे यूज करना है हमें अंग्रेजी का, लेकिन हिंदी में वो अनुवाद थोड़े से बदल सकते हैं। ग्यारह नंबर में देखिए ग्यारह है, पेन लिखने के लिए होता है, तो पेन is to right. तो इस तरह के सेंटेंस आपको कुछ डिफरेंट मिलेंगे, आप नोट कर लिए। हम आपके लिए इसी तरह के वीडियोस बनाते रहेंगे। Keep watching Saral English Guru. हम जो आगे और पढ़ेंगे Daily Pattern sentences आपके लिए और होंगे, जिससे आप बेहतर ढंग से धीरे और सीख पाएंगे। Keep watching Saral English Guru, a step towards English world. Subscribe our channel, like and comment, press bell icon so that you can get latest videos. Share your knowledge with us, make your group larger and bigger. Thanks for watching. Bye bye.